नमस्कार, welcome back to my channel Kavita Vishwakarma vlogs. मेरे चैनल पे आपका बहुत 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 स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों के लिए haircare टिप्स और haircare DIY लेके आई हूँ, जो मैंने यूज़ किया है। उसके बाद आप लोगों के सामने रिव्यू लेके आई हूँ और उसे मैंने थ्री टाइम्स यूज़ किया है। उसके बाद ही मैं आप लोगों के सामने इसका रिज़ल्ट लेके आई हूँ। तो आप मेरे हेयर देख सकते हैं, काफ़ी मतलब बोलते हैं ना कि समर या फिर धूप की वजह से हमारे हेयर काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो जाते हैं और बालों में जैसे कि जड़ों पे जो इचिंगनेस होना, पसीनों के कारण बहुत सारे चीज़ों की चीज़ों का सामना करना पड़ता है समर सीज़न में। तो आज उसके लिए वीडियो लेके आई हूँ, तो वीडियो ज़रूर एंड तक देखिएगा और मैंने कैसे उसे बनाया है, कैसे लगाया है और हमें कितनी बार उसे यूज़ करना है, वो सारी चीज़ें मैंने आगे आप लोगों से शेयर की है। और स्पेशली हेयर के लिए बहुत ही अच्छा है, आपके बाल काफ़ी ज़्यादा सिल्की हो जाएंगे और आपके बालों की जो शाइनिंग जो होती है आप देख सकते हैं, और अब बालों की जो मजबूती होती है उससे आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा और हेयर लॉन्ग करने में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। फ़िलहाल मैंने सेकंड टाइम ये हेयर कटिंग करवाए हैं, तो काफ़ी अच्छा मतलब जैसे कि हेयर ग्रोथ करना है आपको फास्ट या फिर बहुत लोगों के हेयर ग्रोथ नहीं हो पाते हैं तो उससे भी आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो बहुत सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं आज का ये टिप्स आप लोगों के लिए। तो आप लोग ज़रूर पूरा वीडियो देखिएगा और वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं कि इसे मैंने कैसे बनाया है और कैसे लगाया है। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे कि मेरी कोई भी नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और बहुत अच्छी लगी और वीडियो में इन्फॉर्मेशन लगी आपको तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं।
तो सबसे पहले हम बाउल ले लेंगे और ये डीआईवाई मैंने थ्री वीक से ट्राई कर रही हूँ तो मुझे काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिला है। तो फिर इसके लिए मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ और अच्छी चीज़ें मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है एलोवेरा लीफ, तो मैं मेरे हेयर के हिसाब से बना रही हूँ और मैंने मेरे हेयर अभी छोटे हैं, शोल्डर से थोड़ा नीचे आते हैं, तो उस हिसाब से मैं एलोवेरा लूँगी। अगर आपके हेयर बड़े हैं तो आप इससे ज़्यादा लीजिएगा ताकि हेयर पे प्रॉपर अच्छे से यूज़ हो जाए। तो अभी एलोवेरा का जो जेल होता है इस तरीके से हम निकाल लेंगे और बहुत ही केयरफुली निकालना पड़ता है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा फिस मतलब फिसलता है हाथ से, काफ़ी मतलब स्मूथ होता है, इसके लिए वो हाथ में अच्छे से नहीं आता है। बट आप अपने तरीके से एलोवेरा जेल निकालिए और आप हेयर के लिए यूज़ कर रहे हैं तो कोशिश कीजिएगा कि लीफ का यूज़ करिए। जो मार्केट का होता है अगर हम हेयर के लिए थोड़ा सा अवॉइड करेंगे तो अच्छा है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एलोवेरा लीफ ले लिया है। तो इस तरीके से हम सारे एलोवेरा जो हैं वो निकाल लेंगे। तो मैं मेरे हेयर के हिसाब से ले रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मैंने एलोवेरा ले लिया है। तो तकरीबन यहाँ पे तीन से चार चम्मच यहाँ पे ये एलोवेरा जेल मैंने निकाला है। और ये जो इसके जो बचे हुए पार्ट है, किसी किसी में थोड़ा ज़्यादा बच गया है तो उसे हम फेंकेंगे नहीं, उसे हम रख लेंगे। तो आप, मैंने क्या किया है इसका आप मेरे नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर आप देखिएगा कि मैंने मेरे इस लीफ का जो बचा हुआ पार्ट है उसका मैंने क्या किया है, क्योंकि उसमें थोड़े थोड़े जेल बच चुके हैं। तो मैं उसके लिए स्किन का यूज़ करने वाली हूँ। तो स्किन के लिए मैंने उसे कैसे अप्लाई किया है वो आप ज़रूर नेक्स्ट वीडियो में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने जो जेल था वो ले लिया है अच्छी तरीके से। अभी सेकेंड हम यहाँ पे लेंगे कैस्टर ऑयल। जैसे कि कैस्टर ऑयल को हम डायरेक्टली बालों पे या जड़ों पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा गाढ़ा होता है, थिक होता है। इसके लिए इसे किसी भी चीज़ों में आप मिक्स करके लगाइए और कैस्टर ऑयल से आपके हेयर ग्रोथ बहुत ही जल्दी होते हैं। तो तकरीबन मैंने यहाँ पे एक चम्मच ले लिया है। अगर आपने हेयर ऑयल कर लिया है तो आप आधा चम्मच लीजिए, अगर आपने हेयर ऑयल नहीं किया है तो एक चम्मच पूरा लीजिए। और यहाँ पे मैंने ले लिया है हनी। तो हनी मैंने पूरा भर के एक चम्मच लिया है। हनी से हमारे बाल जो है वो काफ़ी का, बालों में जो काफ़ी शाइनिंग आ जाती है और जो मतलब बालों की मजबूती है वो काफ़ी अच्छी बढ़ जाती है। और कैस्टर ऑयल हमारा बाल उगाने का, हेयर ग्रोथ करने का काम करता है और हेयर को मजबूत करने का और लॉन्ग करने का काम करता है। और जो जेल है उसके तो बहुत अनगिनत बेनिफिट्स है हमारे स्किन चाहे हेयर है उसे एक मेडिसिन्स के भी रूप में यूज़ किया जाता है। तो एलोवेरा बहुत ही फ़ायदेमंद है हमारे हेयर जो डैमेज होते हैं उसे रिपेयर करना, उसमें पौष्टिक डालना, प्रोटीन्स डालना, उसकी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है बालों के लिए। और उसके बाद मैंने ले लिया है यहाँ पे दही, कर्ड ले लिया है। तो दही आप खट्टी लेंगे तो बहुत ही अच्छा आपको बेनिफिट मिलेगा। जैसे कि हमारा डीप क्लींजिंग का काम कर देता है। अगर किसी को डैंड्रफ की शिकायत है तो उसे भी ये रिमूव करने का काम करता है। तो यहाँ पे मैंने पूरा चम्मच भर के चार चम्मच मैंने यहाँ पे दही ले लिया है। तो मैं मेरे बालों के हिसाब से मैंने ये डीआईवाई बनाया है ताकि मेरे पूरे बालों में, पूरे जड़ जड़ों पे ये अच्छे से अप्लाई हो जाए। या फिर आप इस मिक्सचर को डायरेक्टली मिक्सचर में ग्राइंड कर सकते हैं ताकि इसमें थोड़े से भी लम्स ना हो। या फिर आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। तो जैसे कि अगर आप जैसे कि फटाफट अगर करना चाहते हैं तो दोनों तरीके से आप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे चॉपर ले लिया है, तो चॉपर में मैं डाल के इसे अच्छे से थोड़ा सा ग्राइंड कर लूँगी। इसमें भी बहुत ही अच्छा इसका एक पेस्ट बन जाता है। तो इस तरीके से चॉपर में हम डाल के इसका एक पेस्ट बना लेंगे, स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो बालों की जो भी ये डीआईवाई से आपके बालों की जो भी प्रॉब्लम है, आपके बाल डैमेज हो रहे हैं, रफ ज़्यादा हो गए हैं, क्योंकि धूप की वजह से ना हमारे बालों में काफ़ी ड्राइनेस आ जाती है और हमारे बाल बहुत ज़्यादा डैमेज होने लग जाते हैं धूप की वजह से, पसीनों की वजह से। और गर्मी का सीज़न आ चुका है, समर सीज़न आ चुका है, तो इससे बालों की बहुत सारा, बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, इचिंग शुरू हो जाता है। बहुत लोगों को अंदर अंदर बहुत ज़्यादा इचिंग होना शुरू हो जाता है जड़ों पे। तो इस सब चीज़ों से बचना है तो आप ये डीआईवाई ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपके बाल काफ़ी अच्छा स्मूथ हो जाएंगे, सिल्की हो जाएंगे और आपके बालों की जो ड्राइनेस की वजह से शाइनिंग चली जाती है वो आपको मिल जाएगी और आपके बाल डैमेज होने से बचेंगे। तो आप ये डीआईवाई हफ्ते में एक या दो, कोशिश कीजिए एक या दो बार आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको दो बार टाइम नहीं मिल रहा है तो वीकली वन टाइम ज़रूर बालों को दीजिए, क्योंकि अगर हम किसी चीज़ों का ध्यान रखते हैं तो वो भी मतलब अच्छे से रहती है वो चीज़ें, चाहे वो स्किन का हो चाहे हेयर का हो। होममेड चीज़ों से भले वो थोड़ा लेट हमें रिज़ल्ट देता है पर देता है तो बहुत अच्छे से रिज़ल्ट देता है। तो इस तरीके से देखिए मैंने एक स्मूथ पेस्ट बना लिया है अच्छी तरीके से, बिल्कुल ही लम्स नहीं थे इसमें। काफ़ी अच्छी तरीके से ये पेस्ट बन चुका है मेरे बालों के लिए, अब रेडी है। तो चलो अभी मैं अपने बालों पे अप्लाई कर लूँगी। तो मैंने ऑयलिंग नहीं की है तो इसके लिए मैंने कैस्टर ऑयल वन स्पून डाला है। अगर आपने ऑयलिंग की हुई है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो नहाने से या फिर बाल धोने से एक घंटा पहले आप इसे इस तरीके से पूरे बालों में और जड़ों पे मसाज करते करते अब अप्लाई कीजिए। और ये ना काफ़ी मैशी होता है, मतलब काफ़ी मतलब जैसे कि लिक्विड में है तो काफ़ी जगह गिरता है। तो हो सके कि आप ऐसे कपड़े पहनिए ताकि अगर गिरे तो कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो मैंने यहाँ पे नाइटी पहना हुआ है तो इसके लिए मैं अच्छे से अब, अब इस पर अप्लाई कर लूँगी। और काफ़ी मैशी होता है, थोड़ा सा हमने हनी यूज़ किया है तो थोड़ा सा चिपचिपा होता है और इसे लगाना थोड़ा टफ है, बट काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट देगा, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ वहाँ थोड़ा तो गिरेगा ही क्योंकि ये लिक्विड फॉर्म में है इसके लिए। तो इस तरीके से अभी हम पूरे बालों पे अप्लाई कर लेंगे। वीडियो बना रही हूँ, कैमरे के सामने नहीं जम रहा है। इसके बाद मैंने मेरे मिरर में जाके अच्छे से इसे पूरे बालों में और जड़ों पे अप्लाई कर लिया है। तो आप देख सकते हैं पूरा ख़त्म हो चुका है पेस्ट जो मैंने बनाया था और इस तरीके से मैंने पूरे बालों में अप्लाई कर लिया है। आप इसे चाहे तो कवर कर सकते हैं, अगर नहीं चाहे तो भी नहीं कवर करेंगे तो भी चलेगा। तो थोड़े जो पानी है वो थोड़ा मोड़ा गिरता रहता है, बट कोई बात नहीं है। आप इसे एक घंटा रखिए और एक घंटे के बाद आप जो शैम्पू यूज़ कर सक करते हैं वो यूज़ कीजिए और जो कंडीशनर यूज़ करते हैं आप यूज़ कर सकते हैं। बट इसमें जो मैंने दही डाला है वो आपके लिए ऑप्शनल है। तो चलिए अभी मैं बाल धोने के बाद आपसे मिलती हूँ।
तो हेयर वॉश करके मैं आप लोगों से मिल रही हूँ और हेयर वॉश करने के बाद, ड्राई करने के बाद मैं आप लोगों से मिल रही हूँ। तो आप मेरे हेयर देख सकते हैं, आ, मतलब जैसे कि जो कर्ड है, जो दही मैंने यूज़ किया हुआ है वो ऑप्शनल है। बहुत लोगों को दही सूट नहीं होता है, बहुत लोगों को कोल्ड हो जाता है। अगर आप दही यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप मत यूज़ कीजिएगा। बाकी जो चीज़ें मैंने इसमें ऐड की आप वो सारी चीज़ें ज़रूर उसे यूज़ कीजिएगा। और दही की स्मेल जो है बहुत लोगों को पसंद नहीं आती, इसके लिए मैं बता रही हूँ। बाकी अगर जिसे दही सूट होता है, दही पसंद है तो आप लोग ज़रूर से यूज़ कीजिएगा, काफ़ी अच्छा इसका रिज़ल्ट मिलेगा। और जिसे जैसे कि बहुत लोगों को डैंड्रफ की प्रॉब्लम होती है बट उन्हें दही सूट नहीं होता है, या फिर तो आप उसमें लेमन यूज़ कर सकते हैं। तो हाफ लेमन आप कट करके आप इसमें ऐड कर सकते हैं अगर आपके बालों में डैंड्रफ की प्रॉब्लम है या फिर इचिंग बहुत ज़्यादा हो रही है तो आप लोग ज़रूर इसमें यूज़ कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे दही यूज़ किया है तो और मेरे बाल काफ़ी अच्छे मतलब बोलते हैं ना सिल्की हो चुके हैं। और जो हेयर की जो मतलब बोलते हैं ना वॉल्यूम जो होती है वो काफ़ी अच्छी आ चुकी है। तो आप देख सकते हैं मेरे हेयर। तो आप लोगों को मेरा आई होप मेरी ये वीडियो आपको पूरी समझ में आ चुकी होगी और पसंद आई होगी, तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए इंटरेस्टेड वीडियो के साथ। सो बाय, टेक केयर।